दोस्तों चैट जीपीटी की पेरेंटल कंपनी openai ने सैम एल्टमैन को सीईओ पद से हटा दिया था, जिसके बाद में एमिट शेयर को इन्होंने इंटरिम सीईओ बना दिया था। तो इस बात को अब पाँच दिन हो गए, लेकिन ये जो एमिट शेयर थे ये एक सिर्फ टेम्परेरी तौर के ही सीईओ थे कि जब तक परमानेंट सीईओ कोई नियुक्त नहीं कर दिया जाता। अब क्या हुआ कि बोर्ड मेंबर्स को कोई भी कॉन्फिडेंस नहीं रहा था सैम एल्टमैन के ऊपर, जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि भैया इसको निकाल देना चाहिए, ये कुछ ग्रोथ व्रोथ ला नहीं रहा है। अब यहाँ पे हुआ क्या कि नया बोर्ड तैयार कर दिया openai ने, जहाँ पर तीन मेंबर्स ने ये डिसाइड किया कि भाई सैम एल्टमैन ही राइट कैंडिडेट हैं as a CEO open AI के, क्योंकि ये बहुत टाइम से जुड़े हुए हैं openai के साथ में। मतलब जब एलॉन मस्क भी जब इसमें इन्वेस्टर हुआ करते थे, उन्होंने भी अपना कॉन्फिडेंस छोड़ दिया था openai से, तब भी ये जुड़े हुए थे इसके साथ में। तो सैम एल्टमैन से बढ़िया बंदा कोई हो नहीं सकता एज ए सीईओ, तो उसी को वापस सीईओ पद पे डाल देना चाहिए। तो पाँच दिन बाद अब दोबारा से सैम एल्टमैन सीईओ बन चुके हैं openai के। दोस्तों जोमैटो और स्विगी से तो आप खाना मंगवाते ही रहते होंगे, जिसके लिए आपको डिलीवरी फी भी देनी पड़ती है। वो डिपेंड करता है आप तीस रुपये दे रहे हो, पचास रुपये दे रहे हो, अस्सी रुपये दे रहे हो, डिपेंड करता है कि मतलब कितनी दूर से आपका खाना आ रहा है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने एक टैक्स नोटिस भेजा है स्विगी और जोमैटो को कि भैया दोनों ही पाँच पाँच सौ करोड़ रुपए ढीले कर दो एज ए टैक्स, क्योंकि जो डिलीवरी फ़ी आप लेते हो उसका अट्ठारह परसेंट गवर्नमेंट को भी आपको देना पड़ेगा। जब से आपने स्टार्ट करी है लोगों से डिलीवरी फ़ी लेना, तो उसका अट्ठारह परसेंट आपको देना पड़ेगा। तो इन टोटल इन दोनों को ही हज़ार करोड़ रुपए देने हैं गवर्नमेंट को एज ए टैक्स, जो कि अब तक नज़रों में नहीं था और काफ़ी कमाई कर रहे थे उससे भी। दोस्तों हैकर स्कैमर कुछ ना कुछ नया करते रहते हैं आप लोगों के पैसे ऐंठने के लिए। तो यहाँ पर एक ख़ास तरीके की हैकिंग चल रही है, जिससे अगर आपको बचना है तो आपको थोड़ा सा अवेयर रहना पड़ेगा, क्योंकि ये क्रोम ब्राउज़र की अपडेट है जो कि फेक है, जो कि आपको कुछ इस तरीके की लगेगी जहां पर डोमेन कुछ और होगा और आप कहोगे चलो भैया अपडेट आ गई, अपडेट कर लेता हूं, मेरा ब्राउज़र थोड़ा और सिक्योर हो जाएगा। दरअसल वो फेक अपडेट होगी, वो मालवेयर इंजेक्ट कर देंगे आपके सिस्टम के अंदर, जिससे कि आपकी प्राइवेट फाइल्स, आपका डेटा, आपकी पासवर्ड वगैरह जो भी है वो सब उस हैकर के पास में चला जाएगा। क्या हुआ है कि भैया कई सारी वर्डप्रेस वाली वेबसाइट को हाईजैक किया गया है, जिसके अंदर अगर इस तरीके का मालवेयर घुसाया जा सकता था तो घुसेड़ दिया, जिसके बाद में आप उन वेबसाइट के ऊपर जैसे ही जाते हो तो इस तरीके की एड्स या कह लो फेक अपडेट पॉपअप हो जाएगी। अब आप चलो सफारी ब्राउज़र यूज़ कर रहे होंगे ना तब भी आ जाएगी इस तरीके की अपडेट, आप फायरफॉक्स यूज़ कर रहे हो तब भी आ जाएगी इस तरीके की अपडेट। आप कहोगे यार क्रोम ब्राउज़र की अपडेट क्यों आ रही है, मैं तो यूज़ ये वाले ब्राउज़र कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखो चलो वो लोग तो चलो एक बार को बच भी जाए अगर बचना चाहें, थोड़ा दिमाग लगा दे, लेकिन क्रोम ब्राउज़र वाला कहाँ जाएगा, वो कहेगा भाई अपडेट आ गई, अपडेट कर लेता हूँ। तो भैया पहले डोमेन देख लेना, डोमेन कौन सा है पता लगे, डोमेन कुछ और लिखा हुआ है और आप यूँ समझ रहे हो कि गूगल क्रोम ने अपडेट दिए और वो अपडेट कर लेता हूँ, और वो अपडेट करते ही आपको भाई मेरे पीसी के अंदर ये अजीब सी हरकतें क्यों होने लग गई हैं, मेरा पासवर्ड कहाँ चला गया, मेरा जीमेल अकाउंट हैक हो चुका है, मेरा फेसबुक हैक हो चुका है, मेरा Instagram हैक हो चुका है। तो भैया वो सिर्फ इसी वजह से हो जाएगा क्योंकि आपने अपडेट कर लिया एक मालवेयर को अपने सिस्टम के अंदर, ना कि वो कोई क्रोम ब्राउजर की अपडेट थी। दोस्तों लास वेगस की इस बिल्डिंग के बारे में तो आपको बड़े अच्छे तरीके से मालूम होगा, जिसको स्फेयर कहते हैं, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी गोलाकार बिल्डिंग है। और इसी तरीके की बिल्डिंग दरअसल ईस्ट लंदन के अंदर भी बनाई जानी थी, जहां पर मेडिसिन स्क्वायर गार्डन एंटरटेनमेंट ने अप्रूवल भी दे दिया था कि भैया चलो इसको बना देते हैं। लेकिन लंदन के अंदर जैसे ये बात पता चली कि भैया ये बिल्डिंग बनने वाली है, जो कि करीबन दो सौ पचानवे फुट टॉल एक डोम होगा, जो कि बिल्कुल लॉस वेगस के स्फीयर की तरह ही होगा, उसको रिजेक्ट कर दिया क्योंकि वहाँ की पब्लिक के लिए जीना हराम हो जाएगा। इतनी ज़्यादा ये लाइट फेंकेगा इधर उधर, मतलब हमेशा ही दिन सा ही लगा रहेगा और कुछ ना कुछ लाइटें मतलब चेंज भी होती रहेंगी। भैया डिस्प्ले है पूरा का पूरा, तो कुछ ना कुछ होता रहेगा, तो लोग परेशान हो जाएंगे, जिसकी वजह से इस प्लान को रिजेक्ट कर दिया गया है। जिस तरीके से आपने देखा होगा जब एलोन मस्क ने अपने हेडक्वार्टर के अंदर एक्स का एक बहुत बड़ा लोगो लगा दिया था, उस लाइट से सामने वाले नेबर परेशान हो गए थे, तो उन्होंने कोर्ट के अंदर जाके उसकी लाइटें ही बंद करवा दी थी। तो यही सेम चीज़ यहाँ पर भी होने वाली थी, लेकिन बाद में प्लान रिजेक्ट हो गया कि भैया आसपास के लोग परेशान हो जाएंगे, इस तरीके की चीज़ बनानी तो ऐसी जगह पे बनानी चाहिए जहाँ पर लोग बाग रहते ना हो। दोस्तों इंडिया ने पूरे दो महीने बाद में इंडिया कनाडा विवाद के बावजूद भी अब ई वीज़ा की सर्विस शुरू कर दी है कैनेडियन सिटीजन्स के लिए। तो अब कैनेडियन सिटीजन्स अप्लाई कर सकते हैं ई वीज़ा के लिए इंडिया के अंदर अगर उनको आना है एज ए टूरिस्ट। दोस्तों एयरटेल के सीईओ ने सभी को ऐसी राय दी है, ऐसा मशवरा दिया है कि भाई जिन लोगों के पास में भी ऐसा फ़ोन है जो कि ई सिम से चल सकता है, उनको ई सिम में कन्वर्ट करवा लेना चाहिए, क्योंकि इसके फ़ायदे बड़े हैं। आप ट्रेडिशनल सिम तो चला रहे हो, लेकिन अगर आपका फ़ोन चोरी हो जाता है तो उस सिम को निकाल के फेंकना किसी भी चोर के लिए बड़ा आसान है, लेकिन ई सिम को वो निकाल के कैसे फेंकेगा, जिससे कि आपके फ़ोन को ट्रैक करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है, वो रिमूव नहीं होता है आपके फ़ोन से, जिसकी वजह से आपको ई सिम पे स्विच हो जाना चाहिए अगर आपके फ़ोन में इस तरीके की फैसिलिटी है, क्योंकि क्रिमिनल्स के लिए ये सरदर्द बन जाएगा जो कि आपके फ़ोन को फिर वापस आपको ही पकड़ा के जाएंगे कि ले भाई तेरा फ़ोन। दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा श्रीलंका ने वीज़ा फ्री एंट्री कर रखी है इंडियंस के लिए ताकि वो अपने टूरिज्म को बढ़ावा दे सके। अब ऐसा ही थाईलैंड वालों ने भी कर दिया और अब जाके ऐसा सुनने में आ रहा है कि वियतनाम भी यही सेम स्कीम अप्लाई करने वाला है, क्योंकि उनको भी अपना टूरिज्म बढ़ाना है और उनको पता है कितने इंडियंस घूमने का शौक रखते हैं और उनके लिए अगर वीज़ा फ्री एंट्री कर दी गई तो यहाँ पर टूरिज्म की बरसात हो सकती है। तो वो भी वीज़ा फ्री एंट्री रखने वाले हैं इंडियंस के लिए आने वाले वक्त में। दोस्तों international space station की भी एक्सपायरी डेट अब निकल चुकी है, 2030 तक ये चलाया जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर सारी सर्विसेज इससे बंद कर दी जाएगी। तो यहाँ पर कहा यह जा रहा है कि एक बिलियन यूएस डॉलर सिर्फ इसको डिस्ट्रॉय करने में ही लगने वाले हैं नासा के, क्योंकि इसको सिस्टमेटिक वे में डिस्ट्रॉय किया जाएगा ताकि ये धरती के अंदर जब री एंटर हो तो ये समुद्र में ही गिरे, और ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा ही समुद्र में गिर जाएगा, इसको टुकड़ों में छोड़ा जाएगा, जिसकी वजह से ऐसा नहीं कि किसी के घर की छत पे गिरेगा, ये समुद्र में ही गिरेगा और वो भी बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों के साथ में।